पाइफ टाइप के टोकन समझ में आ गए अब में example में आपको समझा हूंगा कि कौन सा जो अब ये Python का प्रोग्राम लिखा हुआ है python के प्रोग्राम में क्या है ये अलग छोटी छोटी क्या है यूनिट चीजे हैं जिन से मिलकर यह पूरा प्रोग्राम बनाएं तो कौन सी चीज कौन सा टोकन है किस आप का टोकन है यह मैं आपको बताता हूँ तो पहले समझ लेते हैं इस प्रोग्राम में हो क्या रहा है A की वैल्यू 15 लिए हमने B की वैल्यू 20 लिए है दोनों ही इंटीजर है S के अंदर मैंने क्या लिए Sum है Sum मतलब S S मतलब Sum तो A प्लस B A प्लस B का Sum मैंने कराया है इदर और उसको डाला है S में Python में क्या होता है या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंगेज में Right Side हम जो वैल्यू लिख देते हैं ओके वह Left Side जो भी नेम होता है वैरियेबल होता है तो Right Side वाली वैल्यू लैफ साइड में स्चोर हो जाती है क्लियर स्चोरिंग की बी एक अलग कुछ पॉइंट्स हैं कि स्चोर होती है या नहीं होती जो बेसिकली जाने का परपस यह है कि S की वैल्यू ए प्लस बी हो गई रैट में जो लिखा है ना वो Left वाली की वैल्यू हो गई पॉइंट्स में आपको बताऊंगा इस्टोरिंग को लेकर डोंट वरी तो A की वैल्यू 15 B की वैल्यू 20 S की वैल्यू A प्लस B inetto個人 का तो इंटर्व इंट्वर्टर क्या करता है लायन बार लाइन प्रोग्राम को देखता है तो Springs line नेको यह कंडीशन डोगी तभी इस लाइन पर ना श으कर कर दे का इस statement को ले किलिए समझ में आगया आगया और अच्छे अच्छे प्रोग्राम कराऊंगा जो आपकी बुक में और भी एक्स्ट्रा कराऊंगा तो उसमें और अच्छे से क्लियर होगा अब मैं इसमें बता दू कौन सा क्या टोकन है मैंना बताया था कि सबसे पहला क्या था कीवर्ड तो इफ क्या है एक कीवर्ड है इफ क्या है हमारा एक कीवर्ड है A क्या है? एक identifier है B क्या है? एक identifier है S क्या है? एक identifier है क्योंकि मैंने name दिये है ये parts को clear 15, 20 ये क्या है? They are literals They are literals ये values है A plus B क्या है? ये दो अलग-अलग क्या है? Identifiers है इनके अंदर values store है जो एक पूरा एक value बना रही है और वो store हो रही है S में if एक keyword है keyword type का token है अब ये bracket क्या है? ये bracket है आपका punctuator as एक identifier है ये एक operator है एक literal है एक punctuator है ये और ये क्या है? ये function है statement है ये एक token नहीं कह सकते हम इसको but हम बोल सकते हैं कि print जो है एक तरीके से एक आपका identifier है क्योंकि ये एक function है और function को जो name दिया गया होता है वो क्या कहलाता है? identifier तो functions भी आप अच्छे से समझेंगे ये क्या है? it is a punctuator and as क्या है? as एक variable clear? variable means identifier तो आपको समझ में आगया होगा कितने तरीके के tokens हैं? कितने हैं उलते हैं उलते हैं? य हुआ यह सके रहीं ये ईचके में आपको रहीं तरीके को भी थीषैंगे जआ। आपके की वागया है